इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे वीटा फंक्सन की मुल्टिपल इंट्रीगल का एक इंपर्टन टॉपिक होता है जिससे दो नमबर का कोस्टर एकजाम में आता है तो चलिए सुरू करते हैं वीटा फंक्सन तो सबसे पहले बात करते हैं वीटा फंक्सन की है तो वीटा फंक्सन इस डिफाइंड एज बीटा एम है एक्ट्वल में बीटा फंक्सन को जब भी डिनोट करने के बात आएगी तो बीटा फंक्सन को डिनोट किया जाएगा बीटा एम और यहां इक्वल होता है इंटिकेशन जीरो टू वन एक्स की पावर एम माइनस वन एक्स की पावर एम माइनस वन दी एक्स यानि बीटा फंक्सिन को डिनोट करेंगे बीटा यम यन से और ये फर्म होगा इंटिकेशन जिरो पुवन एक की पावर यम मैंनस बॉन वन माइनस एक स्की पावर यम माइनस वन डिएंस तो अगर किसी भी integral में आपको limit दिखाई दे 0 to 1 variable की power y-1 के पॉर्म में और 1-x y-1 dx तो उसे हम लिख सकते हैं beta y-1 यानि जो x की power रहेगा वो पहले आएगा और 1-x की power जो रहेगा वो alphabet बात में आता है इसकी condition यह होती है कि जो em और n है क्या होने चाहिए पॉस्टिव होने चाहिए em greater than 0 and em greater than 0 इस formula को Eulerian integral of first order भी कहा जाता है यानि बीटा फंक्शन को ही एक नाज और जिया जाता है Eulerian integral of first order अब हम देखते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी से है पहली प्रॉपर्टी है इसकी ट्रांस्फॉर्मेशन हो अब बीटा अब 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 समझे की यह जो फॉर्म है बीटा फंक्शन का एक इस फॉर्म में है अल्यब्रिक फॉर्म में है यादि हमें इसे टिग्ना मेडिकल फंक्शन पे अप्लाई करना हो तो अब इसका प्रारूप क्या होगा इसके लिया हम सपोस्पोस करते हैं कि लिट है यह यह एक्शकण जिसक्वार मतीया oni आटो। dejar ऐसनफक्वार कार्दिप क्या भाता है डूच लिए जाता है तो प्रन साइंब एंगर हम ली मिट की बात करें क्योंकि हमारा function algebraic से इकना इडिकल फॉर्म में जा रहा है तो लिमिट भी क्या होनी चाहिए थीटा के फॉर्म में होनी चाहिए तो ठीटा में इसकी लिमिट है निकाल लेते हैं तो जब एक्स इक्वल जीरो दिया हुआ है और टीटा की लिमिट क्या हो जाएगी तो यक्स किसको माला है साइन स्कुएट था साइन चिता को साइन चीडा की वैदू जीरो का वोती है तो जीरो पर होती है जब तो साइन जीरो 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 इसी तरह से जब x की value 1 होती है तो sin1 की value कभी होती है तो थीटा की value क्या हो जाएगी फाइबाई तो आएगे अब हम देखते हैं कि हमारा जो बीटा फंक्शन क्या होगा हम जानते हैं कि बीटा इन इक्वल होता है integration 0 to 1 EX की पावर 1-1 1-X की पावर 1-1 DX अब EX DX और limit इनको put करते हैं इसमें limit होगे 0 की जगह हो गया 0 और 1 की जगह होगे पाई बाई 2 EX की बाई हमें लिया है sin square theta sin square theta की पावर हो गया यह minus 1 फिर है 1-X यानि की 1- sin square theta en minus 1 और DX की जगह है DX लिए क्या है 2 sin theta cos theta d theta तो 2 sin theta cos theta d theta आए अब इसे simplify करें तो आपका इस तू को बाई कर लेते हैं लिमिट हो गए 0 से लेकर पाई बाई टू sin square साइन स्क्वार का स्क्वार कितना है वेटा यान माइनस यान तो यह हो जाएगा साइन 2 यान माइनस 2 और यह थीटा 1 माइनस साइन स्क्वार थीटा होता है cos square theta तो यह हो जाएगा cos 2 यान माइनस 2 थीटा और आपका आगया sin theta cos theta and d theta 2 इंडिकेशन 0 से 5 बाई 2 देखिए sin theta sin theta की पाउर कितनी है 2 यान माइनस 1 और एक sin theta की पाउर कितनी है 1 जब add multiply किया जाता तो पावर क्या होती है add हो जाती है तो यह पावर आजाएगी sin 2 यान माइनस 1 इसी तरह सिमिलर cos का भी हो जाएगा cos का हो जाएगा cos सब्सक्राइब के ओवर आपका डी तो एक फॉर्मूला हो गया आपका सब्सक्राइब कर दिकना मेंटिकल फॉर्म में एक फॉर्मूला आपका यह तो में हो गया डिफिनेशन बीटा की फॉंक्शन की और इसकी तो ट्रास्फॉर्मेशन आया पहला जो हेल्पिंग फॉर्मूला आया है वह है बीटा एमन इकवल टू जिरो दू पाइब बाइब नू साइन टू यह माइनस वन थीता कॉष्ट टू यह माइनस वन थीटा डी थीटा इसी तरह से इसकी दूसरी प्रापेटिस होती है सेमेट्रीक प्रापेटिटी पूर्टिक और बीटा फंक्शन समय्ट्रिक का सेंस होता है कि जैसे हम अपना इमेज देखते हैं तो इसी को हमको दिखाना है कि जो बीटा का सब्सक्राइब कैसा होता है समय्ट्रिक इसके लिए हम करते हैं कि लेट कि एक्स इक्वल वन माइनस तो क्योंकि समय्ट्रिक वहाँ से य की फॉर्म कर रहे हैं तो त्रास्फॉर्म करेंगा हमारे पास जो डी एक्स है वो भी क्या होना चाहिए दिवाई होना चाहिए तो इसलिए हम डी एक्स की बनु निकाल लेते हैं डी एक्स इक्वल हो जाएगा वन का जीरो डेरिवेटिव और माइनस डी वाई अब एक्स को देख लिए डी एक्स को देख लिए अब हम बात करते हैं लीमिट की जब एक्स जब है कंग साल मारा एक्स से य में जाएगा तो वाई की लिमिट क्या होंगी तो लीलिमिट देखते हैं तो एक्स इक्वल जिऻरो आविए भीटा फंक्समें जो लीन जाती हो जी डी रो संद लवा लीमिट जी सब्सक्राइब कर देखें तो यह क्या है जब इक्वेजर में रखेंगे तो वन माइनस वन जीरो तो वाई की वैलू क्या जाएगी कि अब इससे सॉल्व कर लेते हैं तो बीटा फंक्षन की डिफिनेशन जो हम लोग जानते हैं कि बीटा यम यन इक्वल होता है इंटिकेशन जीरो टू वन एक्स की पावर यम माइनस वन वन माइनस एक्स की पावर यन माइनस वन एड़ दी एक्स अब इस डिफिनेशन में हम जो बैलों निकाले हैं इसको पुट कर देते हैं तो हमने निकाला है लोगल लिमिट कितनी निकाली है बटा वन अपर लिमिट जीरो एक्स की जड़ क्या पुट मना हमने वन माइनस वाई तो वन माइनस वाई की पावर क्या हो जाएगा यह माइनस अगें वन माइनस एक्स क्या पुट करना है वन माइनस वाई यह हो जाएगा वन प्लस वाई और पावर क्या हो जाएगी इन माइनस 1 dx की बनु कितनी है माइनस dy तो माइनस dy आएए सॉल्ब करें लीमिट हो गए आपकी ए माइनस को बाहर ले ले लिजिए लीमिट हो गए 1 to 0 1 माइनस y की पावर इन माइनस 1 1 से 1 कैंसिल हो जाएगा यह हो जाएगा y की पावर इन माइनस 1 और माइनस बाहर आ गया है तो आ गया आपका 20 y इंटिगेशन की प्रॉपर्टिस होती है कि जब हम लोवर लिमिट को अपर लिमिट में करवड करते हैं तो माइनस क्या आता है बाहर आता है बीटा यन यह एकवल होगा बीटा यह तो एक कि तरह की इस हो गई सेमेट्रिक प्रॉपर्टी अब देखते हैं बीटा फंक्षन की थर्ड प्रॉपर्टीस तो बीटा यम कॉमा यान इक्वल होता है लिमिट जीरो टू इंफिनाइट एक्स की पावर यम माइनस वन अपाउन वन प्लस एक्स की पावर यम प्लस यान दी एक्स या इसी को लिख सकते हैं कि जीरो टू इंफिनाइट एक्स की पावर यम माइनस वन अपाउन वन प्लस एक्स की पावर यम प्लस यन दी एक्स तो बीटा फंक्शन क्योंकि सेमेट्रिक होता है तो इसमें प्रॉपटी से भी होती है कि अगर x की पावर y-1 upon 1 प्लस x y-1 करें या x की पावर y-1 1 प्लस x y-1 दोनों ही कंडिशन में ये क्या होते हैं? इक्वल होते हैं तो ये हो गया आपका बीटा फ्रंचान प्रॉपटी से भी होते हैं